नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का educationkey86 में। रुख करते हैं उत्तर प्रदेश की तरफ। उत्तर प्रदेश से कुछ अपकमिंग वैकेंसीज के बारे में यहाँ पे चर्चा हो रही है। करीब 6000 से भी ज़्यादा दरोगा की बहाली की बात हो रही है, यानी कि सब इंस्पेक्टर की बहाली की चर्चा हो रही है यहाँ पे। इसके अलावा कुछ 1600 ऐसे पद हैं जिसके अन्य पदों के बारे में भी बताई गई है। तो चलिए पुलिस विभाग से यहाँ पे कुछ अपकमिंग जो वैकेंसीज आ रही है उसके बारे में एक छोटा सा डिटेल आपको देंगे इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबा के, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि ऐसे ही पल पल की अपडेट आप तक पहुंचाते रहें अपने चैनल के माध्यम से। दोस्तों कल शाम में मैंने एक ऐसी नोटिफिकेशन के बारे में अपडेट दिया है जो कि एन एस सी एल की तरफ से, नेशनल सीड कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। जो भी छात्र एलिजिबिलिटी फॉलो करते हैं वो प्लीज़ यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और ऐसे ही पल पल की अपडेट आपको बिहार से भी मिलती रहेगी, उत्तर प्रदेश से, झारखंड से, जितने भी राज्य हैं जहाँ जहाँ से वैकेंसी जो भी अपडेट आती है हम अपने चैनल के माध्यम से लेकर आते हैं। तो आप हमारा टेलीग्राम भी फॉलो करें, ज्वाइन करें, वहाँ पे इन सब का पीडीएफ भी वहाँ पे आपको शेयर कर दिया जाएगा। तो चलिए लेकर चलते हैं अब आपको इसकी अपडेट पे, जो कि आज की खबर हिंदुस्तान में दी गई है कि पुलिस में जी हाँ 6000 दरोगा समेत करीब 7400 पदों की भर्तियां होने जा रही हैं। लेकिन ये 7400 पदों में 6000 जो है जी हाँ सिर्फ और सिर्फ सब इंस्पेक्टर की बहाली की बात की गई है, यानी कि दरोगा की बहाली की बात की गई है। दोस्तों आज की खबर हिंदुस्तान में जो कि लखनऊ का एडिशन है और यहाँ पे बताया गया है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में सब इंस्पेक्टर और मिनिस्ट्रियल स्टाफ के लगभग 7400 पदों की भर्ती की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। इसमें सब इंस्पेक्टर के पदों की संख्या लगभग 6000 बताई जा रही है और उत्तर प्रदेश भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड को लेकर यहाँ पे ये अपडेट दी गई है। दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे जो पदों के लिए अगले हफ्ते तक विज्ञापन जारी कर सकता है सरकार, इसके लिए अगले हफ्ते ही इसका विज्ञापन आ जाएगा। तो आप अपने तैयारी में लगे रहें, जो भी अपडेट आएगा उत्तर प्रदेश की इस बहाली को लेकर मैं आपको देता रहूंगा अपने चैनल के माध्यम से। और अगर आप इसकी तैयारी के लिए हामी भरते हैं तो इसकी तैयारी भी बहुत ही जोर शोर से करानी शुरू कर दी जाएगी। तो प्रदेश के मौजूदा सरकार के कार्यकाल में पुलिस में अप्रैल 2017 से लेकर अब तक 1,37,253 पदों की भर्ती की जा चुकी है। भर्ती बोर्ड ने इस बार जी हाँ सब इंस्पेक्टर के 6000 पदों के साथ स्टेनो और अकाउंटेंट समेत जितने भी मिनिस्ट्रियल स्टाफ हैं जिसके लिए करीब 1400 पोस्ट हैं यहाँ पे, उन पदों की भर्ती की तैयारी कर चुकी है। सिपाहियों की बात करें तो करीब 49,568, जो कि मैंने एक न्यूज़ के माध्यम से आपको बताया भी था कि ये वैकेंसी जो है होने वाली है। तो ये वैकेंसी के पदों पर जो भर्ती हुए नौजवान को फिलहाल ट्रेनिंग चल रही है, ये इसकी सारी रिक्रूटमेंट प्रोसेस हो चुकी है और इनका ट्रेनिंग सेक्शन चल रहा है। अब ये ट्रेनिंग सेक्शन खत्म होते ही बाद में इनका जो अलग जो और पचास हज़ार का वैकेंसी बचा हुआ था, करीब एक लाख की वैकेंसी के बारे में मैंने आपको बताया था सिपाही के बारे में। जी हाँ, उत्तर प्रदेश का अगर आप चेक करना चाहते हैं तो देख सकते हैं पुराने वीडियोस जाके हमारे। तो वहाँ पे ट्रेनिंग चल रही है और सिपाही के इन पदों की भर्ती की परीक्षा जो है का परिणाम 2020 में घोषित किया गया था। तो ये तो खैर जो अपडेट हो चुका है इसके बारे में बात नहीं करते हैं, लेकिन जो अपकमिंग वैकेंसीज हैं ये चौहत्तर हज़ार की वैकेंसी है, चौहत्तर सौ की वैकेंसी है, जिसमें कि छः हज़ार सब इंस्पेक्टर की बहाली अगले हफ्ते इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। तो अगले हफ्ते ही आ जाएगा नोटिफिकेशन। फॉर्म भरने के लिए आपको समय दिया जाएगा लगभग एक महीने का, आप इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। अगर आप बिहार से छात्र हैं या फिर झारखंड के हैं देन तब भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ, पर आपकी जो यहाँ पे कैटेगरी वाले अगर स्टूडेंट हैं आप, यानी कि ओबीसी या एससी एसटी, तो यहाँ पे कैटेगरी का फ़ायदा आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश की सरकार के छात्रों के लिए रखी जाएगी, जो कि अदर स्टेट के स्टूडेंट्स के लिए कुछ रिजर्व सीट रहेंगी जिसमें आपको फाइट करना पड़ेगा और वो जनरल कैटेगरी की तरफ से ही रहेगी सीटें जो भी होंगी। तो दोस्तों, पुलिस भर्ती को लेकर यहाँ पे एक विज्ञापन के लिए अपडेट दिया गया है कि जल्द ही इसका अगले हफ्ते ही विज्ञापन आ जाएगा। तो ये अभी तक की सबसे बड़ी न्यूज़ है और सबसे अच्छी, क्योंकि उत्तर प्रदेश की पुलिस यहाँ पे बहुत अच्छा कर रही है, रिक्रूटमेंट भी वहाँ होने वाली है। तो ये बहुत मतलब सोने पे सुहागा होगा अगर ये वैकेंसी आ जाता है अगले ही हफ्ते तो। और रही बात इसकी प्रक्रियाओं के, तो जैसे ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा मैं उसके बारे में सारा डिटेल एक एक करके वन बाई वन करके आपको बताऊंगा और कैसे फॉर्म को आवेदन करना है। हाँ, लेकिन आप लोग अगर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि इसकी तैयारी के लिए, तो हमारा चैनल जो है वाई टी एजुकेशन वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे बिहार पुलिस के रिगार्डिंग अभी तैयारी कराई जा रही है। बिहार दरोगा के मेंस के एग्जाम है, वहाँ भी आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। तो अगर आप सिपाही या पुलिस भर्ती में तैयारी करना चाहते हैं तो आप वाई टी एजुकेशन चैनल को जी हाँ सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से हर वो जॉब नोटिफिकेशंस आपको शेयर किए जाते हैं हमारे चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मौजूदा सरकार में करीब एक लाख सैंतीस हज़ार पदों की बहाली की प्रक्रिया समाप्त होने को है। उनचास हज़ार की ट्रेनिंग चल रही है और यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए कुछ वैकेंसी जो बची हुई है उनको ली जाएंगी। और उसके अलावा यहाँ पे दरोगा की बहाली को प्रक्रिया को लेकर चौहत्तर सौ कुछ पदों की वैकेंसी बताई जा रही है, जिसमें छः हज़ार दरोगा और कुछ मिनिस्ट्रियल पोस्ट भी होंगे जो कि इस बहाली की प्रक्रिया में ली जाएगी। इसका बोला जा रहा है कि अगले हफ्ते ही नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो ये एक छोटा सा अपडेट था जो कि मैंने अपने चैनल के माध्यम से आपको शेयर किया। वीडियो कैसा लगा हमें लाइक और शेयर करके ज़रूर बताएंगे और कमेंट बॉक्स में जो भी क्वेश्चन पूछना होगा जरूर पूछ सकते हैं। खैर, अभी के लिए इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। और एक ब्रेकिंग न्यूज़ सुबह की आप लोगों ने देखी होगी कि उत्तर प्रदेश पुलिस ने एक हत्यारे, एक मर्डरर का यह एनकाउंटर कर दिया है। अब उसके बारे में सारा डिटेल थोड़ी देर के बाद आपको पब्लिश मिल जाएगा, उसके पोस्टमार्टम रिपोर्ट वगैरह मिल जाएगा, जिसका नाम था विकास दुबे। जी हाँ, तो ये एक अच्छी यहाँ पे कामयाबी मिली है उत्तर प्रदेश को। तो ये भी एक न्यूज़ था यहाँ का जो कि बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज़ था। तो धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।